जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए आज कथा श्रवण करते हैं श्री Garg sanhita के माधुर्यखंड के छठे अध्याय का। छठे अध्याय में है अध्याय अयोध्या पूर्वासिनी स्त्रियों का राजा विमल के यहाँ पुत्री रूप में उत्पन्न होना, उनके विवाह के लिए राजा का मथुरा में श्री कृष्ण को देखने के लिए निमित्त दूत भेजना, वहाँ पता न लगने पर भीष्मजी से अवतार रहस्य जानकर उनका श्री कृष्ण के पास दूत प्रेषित करना। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, यूँ कहकर जब साक्षात महामुनि याज्ञवल्क्य चले गए, तब चंपक नगरी के स्वामी राजा विमल को बड़ा हर्ष हुआ। अयोध्यापुरवासिनी स्त्रियां श्री राम के वरदान से उनकी रानियों के गर्भ से पुत्री के रूप में प्रकट हुईं। वे सभी राजकन्याएं बड़ी सुंदर थीं। उन्हें विवाह के योग्य अवस्था में देखकर नृप शिरोमणि चंपकेश्वर को चिंता हुई। उन्होंने याज्ञवल्क्य जी की बात को याद करके दूत से कहा, विमल बोले, दूत, तुम मथुरा जाओ और वहां शूरपुत्र वसुदेव के सुंदर घर तक पहुंचकर देखो। वसुदेव का कोई बहुत सुंदर पुत्र होगा, उसके वक्षस्थल में श्रीवत्स का चिन्ह होगा, अंग कांति मेघमाला की भांति श्याम होगी तथा वह वनमालाधारी एवं चतुर्भुज होगा। यदि ऐसी बात हो तो मैं उसके हाथ में अपनी समस्त सुंदरी कन्याएं दे दूंगा। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, महाराज विमल की आवाज़ सुनकर वह दूत मथुरापुरी में गया और मथुरा के बड़े बड़े लोगों से उसने सारी अभिष्ट बातें पूछी। उसकी बात सुनकर मथुरा के बुद्धिमान लोग जो कंस से डरे हुए थे, उस दूत को एकांत में ले जाकर उनके कान में बहुत धीमे स्वर से बोले। मथुरा निवासियों ने कहा, वसुदेव के जो बहुत से पुत्र हुए वे कंस के द्वारा मारे गए। एक छोटी सी कन्या बच गई थी, किंतु वह भी आकाश में उड़ गई। वसुदेव यहीं रहते हैं, किंतु पुत्रों से बिछुड़ जाने के कारण उनके मन में बड़ा दुख है। इस समय जो बात तुम हम लोगों से पूछ रहे हो उसे और कहीं न कहना, क्योंकि इस नगर में कंस का भय है। मथुरापुरी में जो वसुदेव की संतान के संबंध में कोई बात करता है, उसे उनके आठवें पुत्र का शत्रु कंस भारी दंड देता है। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, जनसाधारण की आवाज़ सुनकर दूत चंपकापुरी में लौट गया। वहां जाकर राजा से उसने वह अद्भुत संवाद कह सुनाया। दूत बोला, महाराज, मथुरा में शूरपुत्र वसुदेव अवश्य हैं, किंतु संतानहीन होने के कारण अत्यंत दीन की भांति जीवन व्यतीत करते हैं। सुना है कि पहले उनके अनेक पुत्र हुए थे जो कंस के हाथ से मारे गए हैं। एक कन्या बची थी, किंतु वह भी कंस के हाथ से छूटकर आकाश में उड़ गई। यह वृतांत सुनकर मैं यदुपुरी से धीरे धीरे बाहर निकला। वृंदावन में कालिंदी के सुंदर एवं रमणीय तट पर विचरते हुए मैंने लताओं के समूह से अकस्मात एक शिशु देखा। राजन, गोपों के मध्य दूसरा कोई ऐसा बालक नहीं था जिसके लक्षण उसके समान हो।
उस बालक के वक्ष स्थल पर श्रीवत्स का चिन्ह था। उसकी अंग कांति मेघ के समान श्याम थी और वह वनमाला धारण की अत्यंत सुंदर दिखाई देता था। परंतु अंतर इतना ही है कि उस गोपालक के दो ही हाथ थे और अपने वासुदेव कुमार श्रीहरि को चतुर्भुज बताया था। नरेश्वर, बताइए अब क्या करना चाहिए, क्योंकि मुनि की बात छूटी नहीं हो सकती। प्रभु, जहाँ जहाँ जिस तरह आपकी इच्छा हो उसके अनुसार वहाँ वहाँ मुझे भेजिए। श्री नारद जी कहते हैं, राजन, राजा विमल जब इस प्रकार विस्मित होकर विचार कर रहे थे, उसी समय हस्तिनापुर से सिंधु देश को जीतने के लिए भीष्म आए। विमल बोले, बुद्धिमान भीष्म जी, पहले याज्ञवल्क्य जी ने मुझसे कहा था कि मथुरा में साक्षात श्रीहरि वसुदेव की पत्नी देवकी के गर्भ से प्रकट होंगे, इसमें संशय नहीं। परंतु इस समय वसुदेव के यहाँ परमेश्वर श्रीहरि का प्राकट्य नहीं हुआ है। साथ ही ऋषि की बात झूठी हो नहीं सकती। अतः इस समय अपनी कन्याओं का दान किसके हाथ में करूं? आप साक्षात महाभागवत हैं और पूर्वापर की बातें जानने वालों में सबसे श्रेष्ठ हैं। बचपन से ही आपकी इंद्रियों पर विजय पाई है। आप वीर, धनुर्धर एवं पशुओं में श्रेष्ठ हैं। इसीलिए यह बताइए कि अब मुझे क्या करना चाहिए। श्री नारद जी कहते हैं, गंगानंदन भीष्म जी महान भगवत भक्त, विद्वान, दिव्य दृष्टि से संपन्न, धर्म के तत्वज्ञ तथा श्री कृष्ण के प्रभाव को जानने वाले थे। उन्होंने राजा विमल से कहा। भीष्म जी बोले, राजन, यह एक गुप्त बात है जिसे मैंने वेद व्यास जी के मुंह से सुनी है। यह प्रसंग समस्त पापों को हर लेने वाला पुण्यप्रद एवं हर्षवर्धक है, इसे सुनो। परिपूर्णतम भगवान श्री हरि देवताओं की रक्षा तथा दैत्यों का वध करने के लिए वसुदेव के घर में अवतीर्ण हुए हैं। किंतु आधी रात के समय में वसुदेव कंस के भय से उस बालक को लेकर तुरंत गोकुल चले गए और वहां अपने पुत्र को यशोदा की सैया पर सुलाकर यशोदा और नंद की पुत्री माया को साथ ले मथुरापुरी में लौट आए। इस प्रकार श्री कृष्ण गोकुल में गुप्त रूप से पलकर बड़े हुए हैं। यह बात दूसरे कोई भी मनुष्य नहीं जानते। वे ही गोपाल वेशधारी श्रीहरि वृंदावन में ग्यारह वर्षों तक गुप्त रूप से वास करेंगे। फिर कंस कंस दैत्य का वध करके प्रकट हो जाएंगे। अयोध्यापुर वासिनी जो नारियां श्री रामचंद्र जी के वर से गोपी भाव को प्राप्त हुई हैं, वे सब तुम्हारी पत्नियों के गर्भ से सुंदरी कन्याओं के रूप में उत्पन्न हुई है। तुम उन गूढ़ रूप में विद्वान देवाधिदेव श्री कृष्ण को अपनी समस्त कन्याएं अवश्य दे दो। इस कार्य में कदापि विलंब न करो, क्योंकि यह शरीर काल के अधीन है। यो कहकर जब सर्वज्ञ भीष्म जी हस्तिनापुर को चले गए, तब राजा विमल ने नंदनंदन के पास अपना दूत भेजा। इस प्रकार श्री Garg sanhita में माधुर्यखंड के अंतर्गत नारद बहुलाश्व संवाद में अयोध्यापुर वासिनी गोपिकाओं का उपाख्यान नामक छठा अध्याय पूरा हुआ। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप?